हेलो welcome everyone तो आज मेरा एक एक्सपीरियंस शेयर करूँगा और C B three hundred touring के लिए अच्छा है कि नहीं है। तो मेरा जर्नी था वेस्ट बंगाल से Netarhat, जो झारखंड में पड़ता है। तो मैं इसको प्रॉज एंड कॉन से डिवाइड करूँगा। बट बिफोर that कुछ इन्फॉर्मेशन जानना आप लोगों को ज़रूरी है। जैसे कि ये गाड़ी मैंने ख़रीदा था सिक्स मंथ्स एगो और ये जो बाइक है मैंने अब तक सिक्स थाउजेंड किलोमीटर कवर किया है और दोनों मतलब दो सर्विस हो चुका है और मेरा हाइट है five foot five point seven inch का और मेरा वेट है सिक्सटी के जी का। तो और बाइक का जो इंजन सर्विस हुआ कि नहीं वो भी एक डिपेंड करता है। तो मैंने, मैं इंजन ऑयल यूज़ कर रहा हूँ होंडा का जो इंजन ऑयल होता है कंपनी की तरफ से प्रो होंडा, वही मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ अभी। एंड एज यूजुअल मेरा गाड़ी का जो टायर प्रेशर होता है पीछे का है फोर्टी पी एस और सामने का है thirty P S. Okay, now let's start from pros. So अगर आप बाइक में टूरिंग करने के लिए सोच रहे थे तो पहले जो दिमाग में आएगा कि बाइक का कंफर्ट, अगर बाइक का कंफर्ट अच्छा है तो टूरिंग भी अच्छा होगा, मज़ा आएगा। तो इस बाइक में कंफर्ट है कि नहीं है? हाँ है। आ, सीट जो है, राइडिंग सीट जो है मतलब ठीक ठाक है, आप इजीली हंड्रेड प्लस कवर कर सकते हैं विदाउट रेस्टिंग। और अगर आपका गाड़ी का स्पीड एटी टू नाइन्टी है कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। और आप राइडिंग कर रहे हैं, आ, जो हाईवे है स्ट्रेट हाईवे एकदम रास्ते में कोई पॉट होल कुछ भी नहीं है, तो एटी नाइन्टी में आप क्रूज़ कर रहे हैं कंटिन्यू, तो बहुत कंफर्टेबल राइडिंग होगा आपके तरफ से, मतलब बाइक की तरफ से मिलेगा आपको। और माइलेज भी उस टाइम में ठीक ठाक मिलेगा। लाइक अगर आप एटी टू नाइन्टी क्रूज़ कर रहे हैं तो करीब करीब थर्टी सेवन के एम पी एल आपको मिल जाएगा, थर्टी फाइव टू थर्टी सेवन तो मिल ही जाएगा आपको उस टाइम पे। और ये है एक कंफर्ट के बारे में मैंने बोला। और पिलियन का कंफर्ट के बारे में हम बात करेंगे, पिलियन का कंफर्ट कम मिलेगा क्योंकि पीछे का जो सीट है वो थोड़ा सा हार्ड है, बट बैठने के लिए स्पेसेस ज़्यादा है तो बैठने के लिए उतना प्रॉब्लम नहीं होगा। आप सीट मॉडिफाई करेंगे तो मतलब छोड़िए, मॉडिफाई करने से तो कोई भी सीट कंफर्टेबल हो जाएगा। आ, तो मतलब अगर आपका वेट कम है, लाइक मेरा वेट ऐसे मैंने बोला कि सिक्सटी के जी है, अगर आपका वेट थोड़ा कम है तो मुझे लगता है आप लोगों का सीट आ, मतलब चेंज करने की ज़रूरत नहीं है।
और ये डिपेंड करता है, बट मुझे नहीं लगा ऐसा कुछ, ठीक है। आ, कोई कोई सोचता है कि सीट में कंफर्ट नहीं है, बट मुझे ऐसा नहीं लगा। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है सस्पेंशन। सस्पेंशन जो है, मेरा पीछे का टायर में जो एयर प्रेशर होता है वो 40 का होता है, तो शायद इसीलिए मुझे पीछे का जो सस्पेंशन है बहुत थोड़ा हार्ड लगा, स्टीफ लगा। बट लॉन्ग हाईवे में उतना मालूम नहीं पड़ेगा। स्ट्रेट अगर लॉन्ग हाईवे पे अगर आप कंटिन्यूस राइड कर रहे हैं, कोई पॉटहोल वगैरह कुछ भी नहीं है, रास्ते में कोई ख़राबी नहीं है, तो आ, पीछे का सस्पेंशन आपको उतना दिक्कत नहीं करेगा। और फ्रंट का जो सस्पेंशन है वो तो मतलब अच्छा ही है, सॉफ्ट है एकदम, आ, बहुत अच्छा नहीं मैं बोलूँगा और बहुत बुरा भी नहीं है, ठीक ठाक है चलाने के लिए, क्योंकि ये तो यू एस डी फोक्स है तो ठीक ही है। और नेक्स्ट जो है बैक पेन या शोल्डर पेन, तो मैं अब पहले N S two hundred ride करता था, तो एन एस टू हंड्रेड में थोड़ा बहुत शोल्डर पेन होता था आफ्टर हंड्रेड ट्वेंटी किलोमीटर कवर करने के बाद, लाइक वन थर्टी किलोमीटर अगर हम कंटिन्यू राइड करेंगे और राइड करता था, तो तब उसके बाद आ, मुझे शोल्डर पेन होता था थोड़ा था थोड़ा सा। बट इसमें वो नहीं है, इसमें वो नहीं है। और इसका जो हैंडल बार जो है वो एन एस से थोड़ा अप साइड है, आ, तो शायद इसलिए मुझे मेरा जो हैंड है उसका रेस्टिंग मिल रहा है, शायद इसलिए मुझे शोल्डर में पेन नहीं हो रहा है। और अगर बैक पेन के बारे में बात करते हैं तो बैक पेन मुझे नहीं हुआ, ये तो मतलब डिपेंड करता है person to person, shoulder pain भी डिपेंड करता है पर्सन टू पर्सन। तो मुझे ऐसा कुछ नहीं हुआ, मतलब जब मैं एटी टू नाइन्टी में क्रूज़ कर रहा था उस टाइम में मुझे ऐसा कुछ नहीं हुआ। तो ये हो गया प्रॉस के बारे में। और नेक्स्ट इसका और नेक्स्ट पॉइंट जो है, आ, गाड़ी का जो स्टेबिलिटी है हाईवे में वो बहुत ही अच्छा है और राइड करने में मज़ा भी आ रहा था, क्योंकि इस गाड़ी का जो इनिशियल और जो मिड रेंज पिकअप है वो बहुत ही अच्छा है, इसलिए हाईवे में चलाने में आपको मज़ा आएगा। तो ओके, और नेक्स्ट जो पॉइंट है, क्या आप इसको आ, इस गाड़ी को लेकर कोई हिल एरिया में जा सकते हैं कि नहीं, और हिल एरिया में एक्सपीरियंस क्या रहा मेरा। तो हिल एरिया में भी ये मतलब आपको मालूम ही नहीं पड़ेगा, जब आप अप साइड में जाएंगे, पहाड़ के जब ऊपर की तरफ जाएंगे तो गाड़ी का कोई स्ट्रेस आपको महसूस नहीं होगा। इजीली जो है बाइक ऊपर जा रहा है क्योंकि इसका टॉर्क हाई है इसलिए। और बाइक में पहाड़ी इलाका में जो है होता है, रास्ते में बहुत ही शार्प टर्निंग होता है। तो शार्प टर्निंग में इसका जो टायर है एम आर एफ का, उतना अच्छा से काम नहीं कर रहा, क्योंकि इसका जो टायर है वो बहुत ही हार्ड है। देखिए लीन तो हो जाएगा बट कॉन्फिडेंट का थोड़ा कमी महसूस होगा। अगर आप पहाड़ी मतलब गाड़ी का जो बैलेंस है वो बहुत अच्छा है। शायद टायर चेंज करने के बाद इसका बैलेंस जो है और भी अच्छा हो जाएगा। मैं और एक वीडियो डालूँगा, क्योंकि इस गाड़ी में मैं जो अपोलो का जो टायर होता है एच वन, वो भी इंस्टॉल करूँगा इस गाड़ी में, तब मैं उसका भी रिव्यू दूँगा इस चैनल पे। तो सब्सक्राइब कर लीजिए पहले, इस गाड़ी का बहुत सारे वीडियोस में आ रहा है। नेक्स्ट जो पॉइंट है वो ऑफ रोड। ऑफ रोड का इस गाड़ी में भी बेनिफिट मिलेगा, क्योंकि इसका जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो है 177 एम एम का। तो मतलब अगर रास्ते में कोई गड्ढा होगा, अप डाउन रास्ता है, तो इजीली आप उसके ऊपर से जा सकते हैं, गाड़ी स्टक नहीं होगा ज़मीन पे। तो 177 एम एम बहुत ही अच्छा है ग्राउंड क्लियरेंस ऑफ रोडिंग के लिए, बट कॉन्स भी है, मैं नेक्स्ट पॉइंट में बताऊंगा। तो ये जो है आपको प्रॉस आपको मिल जाएगा, मतलब टूरिंग के लिए बहुत ही अच्छा है। और जो एक चीज़ है, तो अब बात करते हैं कॉन्स के बारे में। तो इस गाड़ी में कॉन्स उतना ज़्यादा नहीं है। तो पहले बता रहे हैं जो ऑफ रोडिंग के लिए सस्पेंशन, पीछे का सस्पेंशन जो है थोड़ा सा स्टीफ है, तो शायद ऑफ रोडिंग का मज़ा आपको नहीं मिलेगा। और जो है इस गाड़ी का हेडलाइट, हेडलाइट उतना ज़्यादा पावरफुल नहीं है कि जो हाई रोड में आपको बहुत अच्छी से लाइट थ्रो कर सकता है, तो लाइट का उतना पावर नहीं है। मतलब लोकल गली के लिए ये इसका जो लाइट है बहुत ही अच्छा है, बट अगर आप लॉन्ग हाई रोड में जा रहे हैं तो ये हाई, ये जो हेडलाइट है कोई काम का नहीं है। नेक्स्ट जो पॉइंट है विंड ब्लास्ट। नेकेड गाड़ी है, विंड ब्लास्ट तो मिलेगा, ये तो कॉमन बात हो गया। और जो विंड ब्लास्ट आता है इसलिए शायद अगर आप कंटिन्यू हंड्रेड पे, हंड्रेड का स्पीड पे क्रूज़ करेंगे तो आपका जो शोल्डर में थोड़ा बहुत पेन हो सकता है। नेक्स्ट जो पॉइंट है वाइब्रेशन। इस गाड़ी में वाइब्रेशन उतना ज़्यादा नहीं है। अगर आप बजाज चलाते थे पहले, फिर अभी ये गाड़ी चला रहे हैं, तो आपको वाइब्रेशन मतलब मालूम ही नहीं पड़ेगा। अगर ये बाइक आपका पहला बाइक है लॉन्ग टूरिंग के लिए, लिए तभी आपको वाइब्रेशन उतना ज़्यादा फील नहीं होगा, क्योंकि देखिए 80 के स्पीड में इस गाड़ी में का जो वाइब्रेशन है वो फुट पेन में थोड़ा सा आता है, थोड़ा सा। और हैंडल बार में उतना नहीं है, सिर्फ राइट टाइप, राइट साइड का जो फुट पैग है उसमें आता है। अगर आप हंड्रेड में क्रूज़ करेंगे तब वाइब्रेशन नहीं आएगा, बट जो प्रॉब्लम होता है विंड ब्लास्ट। और बाकी जो चीज़ है लाइक पीछे में अगर आप कैरियर इंस्टॉल कर देंगे, नकल गार्ड इंस्टॉल कर देंगे, तो ये पूरा टूरिंग के लिए कंप्लीट हो गया। जो गार्ड वगैरह जो भी होता है, leg guard, side guard, saddle guard जो भी है, अगर ये आप इंस्टॉल कर देंगे तो मतलब ये पूरा वैल्यू फॉर मनी बाइक हो, हो जाएगा टूरिंग के लिए। हाँ, शायद ऑफ रोडिंग के लिए नहीं है, बट लॉन्ग हाईवे पे पहाड़ में जाने के लिए ये बहुत ही अच्छा बाइक है। तो ये था मेरा एक्सपीरियंस। अगर आप ये गाड़ी ओन कर रहे हैं तो आपका एक्सपीरियंस कमेंट में लिख दीजिए, क्योंकि बाकी लोगों का हेल्प हो जाएगा। And thank you for watching, bye.